एक एकड़ में 600 कुंटल गन्ना संभव या असंभव? जी हाँ, ये बिल्कुल संभव है।
नब्बे से सौ कुंटल प्रति बीघे के हिसाब से हमारा गन्ना निकलता है।
बने रहिए वीडियो के अंत तक और समझिए।
किसान मित्रों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ATS यानी Agriculture Technic And Solutions में, और मैं वी के शर्मा आज फिर हाजिर हूं आपकी सेवा में नए टॉपिक के साथ। और आज का टॉपिक है गन्ने की खेती में सिंगल बड्स तकनीक से बुवाई करने का क्या महत्व है। किसान मित्रों, हमारे किसान भाई बहुत सारी गलतियां करते हैं जब गन्ना बुवाई करते हैं, और सबसे अहम गलती ये है कि गन्ना की बुवाई करने के समय पे गन्ने का जो बीज का चयन करते हैं उसमें ये नहीं देखते कि बीज जो है गन्ना का वो उचित रहेगा बुवाई के लिए या नहीं रहेगा। किसान मित्रों, आज का सब्जेक्ट बहुत महत्वपूर्ण है और इस सब्जेक्ट की शुरुआत करें उससे पहले मैं आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट करूंगा। रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe कर लें, साथ ही अगर फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो मेरे चैनल को Like करें और फॉलो करें। किसान मित्रों, अब शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक की। किसान मित्रों, अगर गन्ने के बीज के चयन के समय पर हमने कुछ सावधानियों को ध्यान में रखा तो हम एक एकड़ खेत से 600 कुंटल या उससे अधिक का उत्पादन ले सकते हैं। और हमारे कुछ किसान भाई ऐसे हैं जिन्होंने पिछले साल सिंगल, सिंगल बेड्स तकनीक से 600 कुंटल तक बड़ी सफलतापूर्वक उत्पादन लिया है। आज की वीडियो में हम उनसे मुलाकात भी कराएंगे और उनका गन्ना भी दिखाएंगे। तो अब सबसे पहले ज़रूरत है ये जानने की कि सिंगल बड्स तकनीक है क्या। किसान साथियों, ये आप देख रहे हैं, ये चार बड्स का टुकड़ा है। हमारे कुछ किसान बंधु चार से पाँच आँख का और छः छः आँख तक का टुकड़ा बोते हैं, जो बिल्कुल गलत है। आप ही देख रहे हैं कि इसके जो बड्स होते हैं वो एक दूसरे के विपरीत दिशा में होते हैं। अब जब आप इसको खूंड में डालेंगे तो जब खूंड में डाल दिया तो ये दो आँख इसकी या तीन आँख इसकी नीचे चली जाएंगी, दो आँख इसके ऊपर आएंगी, तो जो नीचे चले जाएंगे उसमें जर्मिनेशन नहीं आएगा। क्यों कि इसकी जो बड्स होती है, जो आँख होती है, वो ऊपर को किल्ला देगा, जबकि इसकी जड़ नीचे को निकलेंगी। जब हम उल्टा डाल देंगे, इसको नीचे को डाल देंगे तो नीचे से तो नहीं निकलेगा, क्योंकि बड्स जो होती है उसका जो दो भाग होते हैं, प्रांकुर, जो प्रांकुर होता है वो अंधेरे से उजाले की तरफ जाता है, जबकि मूलांकुर जो होता है वो उजाले से अंधेरे की तरफ, नीचे की तरफ जाता है। जब आपने उसको उल्टा डाल दिया तो ये अपना जर्मिनेशन नहीं करेगा और हमारा जो है जर्मिनेशन कम आने से उत्पादन कम रह जाएगा। अब कुछ किसान बंधु क्या करते हैं, तीन आँख का टुकड़ा डालते हैं। अब तीन आँख में भी देख लीजिए कि तीन आँख में आपकी दो आँख नीचे जाएगी और एक आँख ऊपर आएगी, यानी एक बट ऊपर आएगी। इसका मतलब है कि आपका जो जर्मिनेशन है वो प्रभावित होगा और वो जर्मिनेशन मात्र पचास से साठ परसेंट ही रहेगा। जबकि कुछ किसान क्या करते हैं, बहुत पतला गन्ना डालते हैं। उन्हें क्या है, बस लेबर को बोल दिया गन्ना डाल दिया। पतले गन्ने में क्या है, जब खाने के लिए पूरा पोषण नहीं मिलेगा पौधे को तो पौधा कितने दिन टिकेगा, कितने दिन चल पाएगा, कितना स्वस्थ होगा, कितनी वो ट्रेलिंग देगा। तो इसके लिए ईजाद किया गया वैज्ञानिकों की पद्धति पे आधारित जो तकनीक है वो है दो एक आँख का टुकड़ा बोने की तकनीक। तो एक आँख में भी हमें ये ध्यान रखना कि ऐसे टुकड़ा नहीं काटना है जिसमें कि ये भाग ज़्यादा है, ये भी भाग ज़्यादा है। जबकि इसकी जो सही तकनीक है वो ये है। इस एक आँख के टुकड़े में हम ध्यान क्या रखते हैं कि इसका एक बटा तीन भाग ऊपर का और दो बटा तीन भाग नीचे रखते हैं और एक आँख रखते हैं, जबकि आँख को हम ऊपर रखते हैं। इस आँख को ऊपर रखेंगे तो यहाँ से पौधा निकलेगा और जो पौधा निकलेगा वो स्वस्थ होगा, मजबूत होगा, खाने के लिए पूरा भोजन उसको मिलेगा। आराम से तीस से चालीस दिन तक इसमें भोज्य पदार्थ की पूरी स्टॉक रहता है और पौधा अच्छा निकलता है। ये है गन्ना बुवाई की सिंगल बट तकनीक। इसको ऊपर करके डालेंगे, थोड़ा सा ध्यान ये देंगे, लेबर को भी बताएंगे कि इसको ऊपर करके डालना है। तो अब हम उन किसान बंधु से आपको मिलवाते हैं जिन्होंने के जी सिंगल बट तकनीक से पिछले साल पौधा बोया था गन्ना, और गन्ने आप कैसा है आप स्वयं देख लीजिए। आइए चलते हैं, मिलते हैं उनसे। आज फील्ड पे हम आए हैं और मेरे साथी किसान भाई हैं, गन्ना किसान। क्या नाम है सर आपका?
सोनू चौधरी।
तो सर आप ये बताइए कि आपने इस गन्ने में एक आँख का टुकड़ा डाला था बुवाई के समय बीज के रूप में, तो या फिर आप गन्ना डालते हैं तीन आँख का या चार आँख का टुकड़ा डालते हैं, तो आपको क्या परिवर्तन दिखाई दिया है इसमें एक आँख में डालने में उत्पादन पर क्या फ़र्क पड़ा है?
जी। जी। सबसे पहले तो जी जर्मिनेशन बहुत अच्छा है इसका जो हुआ सिंगल बड सिस्टम से, और जो है जो गन्ना है जिसको कि किलो की संख्या ज़्यादा है, उत्पादन ज़्यादा है, और हमने तीन आँख का भी गन्ना बोया है, चार आँख का भी गन्ना बोया है, दो आँख का भी बोया है। तो इसमें हमने देखा है कि दो या तो दो आँख का नहीं, सिंगल बड सिस्टम सबसे बेस्ट है। जो पॉलिसी सिंगल बड सिस्टम पॉलिसी है वो सबसे बेस्ट है और रिज़ल्ट आपके सामने है। ये देखो गन्ना।
घूमते रहिए पहले।
आप देख रहे हैं ये भी सिंगल बड से बोया गया था गन्ना, और इसमें आप इसकी लेंथ देखिए, कम से कम आज की डेट में 18 फीट का, 17 फीट का, 16 फीट से कम का गन्ना नहीं है। और ये ट्रेंच से बोया था सर या two by four?
Trench trench
Trench से बोया था ये।
trench method.
और आप देख सकते हैं कि गन्ने की लेंथ बहुत अच्छी आई है और गन्ना की मोटाई भी अच्छी है।
तीन आँख या चार आँख की जो गड़ेली डाला करते थे बीच में, उसमें उन हमारा सत्तर से लगभग अस्सी कुंटल की पैदा निकलती थी मैक्सिमम। और अब जो सिंगल बड सिस्टम होया है तो इसमें हमारी पैदावार हम लगभग सवाई हम बोल सकते हैं नब्बे से सौ कुंटल प्रति बीघे के हिसाब से हमारा गन्ना निकलता है। और आप अब देख सकते हैं गन्ने की हाइट अभी भी कम से कम सत्रह फुट का गन्ना हमारा तैयार है।
आप आ, आ, इस वीडियो के माध्यम से क्या संदेश देना चाह रहे हैं हमारे किसान भाइयों को?
मेरा तो यही कहना है अगर किसान भाई वैसे single singlebudssystem सबसे अच्छा ऑप्शन है आपके पास में।
हमारे चैनल के माध्यम से भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी हमारे किसान भाइयों को। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। किसान मित्रों, मुझे उम्मीद है कि आज की नॉलेजफुल वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और ऐसे ही ज्ञानवर्धन के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप फेसबुक पेज पे मुझे देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो कर लीजिए। मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।